सो गाइज, आज के हम इस वीडियो में बताएंगे कि अगर आपको भी पता करना है कि आपकी आईडी से कितने सिम एक्टिव हैं और कौन-कौन से सिम आप चला रहे हैं और कौन-कौन से सिम आप नहीं चला रहे हैं, उन सबको आप डीएक्टिवेट भी कर सकते हैं। और उसके साथ साथ ये भी बताऊंगा कि वो अगर डीएक्टिवेट कर दिया तो कितने महीने में या कितने दिनों में वो डीएक्टिवेट हो जाएगा और किन किन राज्यों में इनकी सेवाएं चल रही हैं। तो दोस्तों ये सब कुछ मैं आज इस वीडियो में कवर करूंगा। तो दोस्तों अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि ऐसे इन्फॉर्मेटिव वीडियो चैनल पर आता रहता हूँ। तो चलिए सबसे पहले आप क्रोम ब्राउजर को ओपन कर लीजिए और यहाँ सर्च बार में T A F C O P TAFCOP U P, इसी पे आपको सिंपली क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे फर्स्ट वाली वेबसाइट है digi telecom dot G O V dot in, इसी पे आपको सिंपली क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखिए T F C O P वाली वेबसाइट पे आप आ जाएंगे डायरेक्टली। और यहाँ पे दोस्तों मैंने बताया था, यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे लिखा हुआ है currently this facility is available only to Andhra Pradesh, Kerala, Rajasthan, Telangana, Jammu and Kashmir, Ladakh, Leh, Meghalaya, Tripura, Mizoram, Arunachal Pradesh, Nagaland, Manipur, Andaman and Nicobar Island, Chhattisgarh, Lakshadweep and Puducherry consumer. ये सेवाएं केवल इन राज्यों में ही अवेलेबल है। तो चलिए मैं आपको बता देता हूँ कैसे आपको ट्रैक करना है। तो यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर डाल दीजिए, इंटर your mobile number में। मोबाइल नंबर डालने के बाद यहाँ पे रिक्वेस्ट ओटीपी है, इसी पे आपको सिंपली क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपके मोबाइल पे एक सिक्स डिजिट की ओटीपी आएगी जो कि आपको यहाँ पे इंटर करना है। तो चलिए मेरे मोबाइल पे ओटीपी आ चुकी है और मैं यहाँ पे इंटर कर देता हूँ। ओटीपी को इंटर करने के बाद यहाँ पे वैलिडेट का ऑप्शन है, इसी पे आपको सिंपली क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे लिखा है list of the mobile numbers register in your IDs, मतलब आपकी आईडी पे जो मोबाइल नंबर लिंक है वो ये नंबर है। फर्स्ट का टू डिजिट है और लास्ट का फोर डिजिट है। और अगर आपके आईडी पे तीन चार सिम एक्टिव है और आपको केवल दो ही सिम चलाना है, दो सिम बंद करना, तो उसको कैसे बंद किया जाता है उसके लिए मैं आपको बता दूं। यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद अगर वो नंबर आपका नहीं है, आप उसको यूज नहीं कर रहे हैं, तो वहाँ पे टिक कर दीजिए this is not my number. अगर आप वो नंबर यूज करते थे और इस समय आपको ज़रूरत नहीं है तो आपको यहाँ पे क्लिक करना है not required. तो not required पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे अपना फुल नेम लिख देना है। फुल नेम लिखने के बाद यहाँ पे आपको रिपोर्ट कर देना है। रिपोर्ट करने के बाद आपको एक नंबर मिलेगा, उस नंबर को कॉपी करके रख लीजिए, उस नंबर को कहीं नोट डाउन कर लीजिए और उसके स्टेटस को चेक करने के लिए आपको वहाँ पे उस नंबर को यहाँ पे डाल के आप उसके स्टेटस को चेक कर सकते हैं। और वो नंबर जो नंबर आपका नहीं है और आपके आईडी पे एक्टिव है, वो नंबर आपको तीन से चार महीना लगेगा डीएक्टिवेट होने में। इस तरीके से आप, आप अपने नंबर से, आप अपनी आईडी से अपने ट्रैक कर सकते हैं कि आपकी आईडी में कितने नंबर ऐड हैं। तो दोस्तों आपको ये वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट करके जरूर बताइए। और अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि ऐसे इन्फॉर्मेटिव वीडियो चैनल पर आता रहता हूँ। तो चलिए मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में।